इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ POCO C55 का FRP बाइपास करने का तरीका यानि कि इस डिवाइस का Gmail ID लॉक रिमूब करने का तरीका वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखेगा और बिल्कुल भी स्कीप नहीं करिएगा सबसे पहले दोस्तों मैं आपको कन्फर्म कर देने वाला हूँ कि मेरे पास यह जो डिवाइस है POCO C55 यह पूरी तरह से FRP लॉक है यानि कि Google अकाउंट लॉक है तो यहां से मैं Simple Skip this statement करूँगा यहां से Simple Next करूँगा Connect to network वाले option प्याच चुके हैं तो सबसे पहले आपको करना क्या होता दोस्तों डिवाइस को किसी Wi-Fi से connect कर देता हूँ अब देखेगा डिवाइस हमारी connect हो जाएगी ओके device connect हो गई यहां से simple next करूँगा अब कुछ second wait करिए आपको पूरी तरह confirm हो जाएगा कि मेरे पास यह जो device है focus c55 यह पूरी तरह से frp lock है यानि कि google account lock है और यह देखे यह problem आपको phase करनी पड़ती है यहां पे देखे unlock after factory reset का option आ गया यानि कि device को unlock करने के लिए आपको यह pin enter करना होगा जो कि हमको नहीं पता है pin की जगह पे pattern या password का भी option हो सकता है चुकि pin का option है और pin हमें नहीं पता है तो यहां पे second option है use google account account instead मैं इसपे click करूंगा अब देखेगा यहां पे लिखके आगा verify your account आगे चलके device का FRP bypass करने के लिए आपको इस device का google account verify करना होगा जो कि हमको नहीं पता है ठीक है तो अब ध्यान से देखिए कैसे आपको Poco C55 का FRP bypass करना है एक चीज़ और ध्यान दीजे दोस्तों device का software बि अब करना क्या होगा email or phone का option है आप simple इस पर क्लिक करें आपको device का keyboard open हो जाएगा keyboard में दोस्तों आपको यह symbol देखने को मिलता है आप simple इस symbol पर क्लिक करें ओके तो यहाँ साइड में देखेंगे तो numbering है आपको करना है ध्यान से आपको 30 नमबर पेज़ जाना है ध्यान से यानि कि 13 number page पे, तो यहाँ पे आप नीचे आईए, 13 number page पे आपको जाना है, ठीक है, यह देखे, मैं 30 number page पे आ चुका हूँ, 30 number page पे यहाँ पे नीचे तरफ आपको यह email address देखने को मिलता है, आप simple इस email address पे click करें, जैसे ही click करेंगे, तो यहाँ पे share की यह सारे option आपको so क करेंगे, यहाँ पे दिखे एक option है, Gmail का, आपको करना है, Gmail को press and hold करना है, ठीक है, तो यहाँ पे मैं इसे press and hold करता हूँ, ओके, ऐसा करेंगे दोस्तों, तो यह interface देखने को मिलेगा, यहाँ पे एक option आपको मिलता है, दोस्तों, notifications का, आप simple notification पे click करें, उसके बाद बिलकुल नीचे आजाए, बिलकुल नीचे एक option मिलेगा, additional setting in the app, आप इस पे click करें, उसके बाद आपको ऊपर की तरब three dot दिखेगा, आप simple three dot पे click करें, तो यहाँ पे आपको दो option देखने को मिलेंगे, आपको simple click करना last वाले option पे, यानि की help and feedback पे, help and feedback पे click करेंगे दोस्तों, तो delete type करेंगे दोस्तों, तो यहाँ पे एक option आपको so करेगा, delete a disable app on android, आप simple इस पे click करें, ओके, कुछ second wait करेंगे, तो यह interface so करेगा, यहाँ पे सबसे पहला option देखे, delete, disable and manage का option है, आप simple इस पे click करें, ओके, तो यह options आपको देखने को मिलेंगे, यहाँ पे देखे दोस्तों यहाँ पे आपको numbering side में देखने को मिलती है, यहाँ पे पहले number पे एक option है, tap to go to application setting, आप इस पे click करें, तो आपके device में by default जो applications की list है, यह देखे दोस्तों, सारे application की list है आपको देखने को मिलेगी, ठीक है, आपको करना क्या होगा, सबसे पहला option यहाँ पे देखे, एक application ह तो आप इस पे click करें, okay, click करने के बाद आपको करना क्या है, इस application को सबसे पहले disable करना है, उसके बाद force stop कैसे करेंगे, यह disable है, आप disable पे click करिए, नीचे से simple disable app करिए, okay, उसके बाद force stop करना है, उसके बाद नीचे से simple आप ok करिए, ठीक है, android auto, इसका work finish हो गया, अब हम यह यहां से back चलेंगे, back आनेक बाद, second number पे एक application है, android setup, आप इस पे click करें, okay, आपको करना क्या, इस application को सिर्फ force stop करना है, तो आप यहां से force stop करिए, उसके बाद नीचे से ok करिए, ठीक है, इसका work भी finish हो गया, अब उसके बाद हम यहां से back आएंगे, back आनेक बाद, अब यहां से आप नीचे आएं, एक और application है, जिसे disable और forces stop करना है, तो वो application है, Google Play Services, आप simple इस पे click करें, same to same वही काम disable and forces stop, तो आप यहां से पहले इसे disable करें, उसके बाद नीचे से disable app कर दें, ठीक है, यह देखिए, automatic back आ गया, ठीक है, तो back आ गया, तो फिर से आपको यहां प सारे application दोस्तों, जिसे disable और forces stop करना था, वो हो चुके है, अब उसके बाद हम back चलेंगे, back आने बाद दोस्तों, आप यहां से नीचे आएं, आपको यहां पे last application देखी दिखेगा, setting, यह रहा, settings, आप simple settings पे click करें, उसके बाद यहां पे open का option है, आप open पे click करें, तो यह द update है, okay, android version आप देख सकते हैं, 12, okay, यह बिल्कुल इसका latest update है, अब हम back चलते हैं, back आने कबाद दोस्तों, आपको करना क्या है, यहां पे आप नीचे आईए, नीचे आएंगे दोस्तों, तो यहां पे a option आपको मिल जागा, additional settings, आप इस पे click करें, उसके बाद आपको click करना दोस्तों, accessibility पे, उसके बाद आपको click करना, accessibility menu पे, उसके बाद यहां देखे, accessibility menu shortcut जो की off है, आपको simple इसे on करना है, ठीक है, on करने के बाद यहां से आप simple allow कर दें, उसके बाद यहां से okay कर दें, यह देखे, accessibility menu shortcut on हो गया, और जब यह on होगा, तो यहां पे देखे, yellow color का य यह देखे अब हम back नहीं जा पाएंगे यह देखे back जाने का कोई भी option नहीं है ठीक है तो आपको simple device को reboot कर देना है power button को press कर दिये और device को reboot कर दीजे ठीक है तो यहां से device को reboot यानि कि मैंने restart कर दिया दोस्तों अगर आपको यह device purchase करनी हो तो इसका link मैंने description box में दे दिया है सार Android to iPhone यानि कि Android से लेकर iPhone तक तो आप अमीत भाई से जरूर contact करें इनका contact detail मैंने description box में दे दिया है यह पूरी help करेंगे iPhone से लेकर Android तक सारी devices को online unlock करने में यह आपकी पूरी help करेंगे तो अभी device मारी reboot हुई है कुछ second आपको wait करना है यह देखे device reboot होकर पूरी तरह से active हो गई अब देखे आपको करना क्या है अब आपको Android से टप करना है तो चलिए सेट अप करते हैं यहां में simple इस arrow पे क्लिक करूँगा कुछ second वेट करना है कोई जल्दबाजी नहीं ध्यान से वीडियो देखे कुछ second आप यहां वेट करिए यह देखे just a few moment आपको कुछ second वेट करना है ओके यहां पे देखे don't copy का आप सना गया आप don't copy पे क्लिक करें और अब दोस्तों यहां उपर की तरफ ध्यान दीजी यह देखे यहां पे होगा क्या checking for update just a second और यह continue round करेगा ध्यान दीजी यह देखे अब इसके आगे कुछ भी नहीं होगा checking for update just a second और यह continue round करेगा तो अब देखे आपको करना क्या अब यह जो आपने on किया था accessibility menu shortcut इसका work सुरू हो गया आपको करना क्या है सबसे पहले आप इस पे क्लिक करें यह सारे options हो करेंगे उसके बाद आपको क्लिक करना Google Assistant पे तो यहां पे दिखेगा blue color का setting ओके जैसे ही setting दिखेगा आपको जल्दी अलदी setting पे क्लिक करना है इससे क्या होगा आपके device में Google Play Services का app info open हो जाएगा आपने Google Play Services को disable किया था disable किया था आपको सिर्फ और सिर्फ उसे enable करना है चलिए मैं practically दिखा देता हूँ accessibility पे क्लिक करेंगे Google Assistant यहां पे दिखेगा setting नई दिखा फिर से try करेंगे accessibility गूगड़ असिस्टेंट यही बार बार आपको repeat करना है दोस्तों जैसे ही setting दिखेगा, आपको setting पे जल्दी अल्दी click करना है, इससे क्या होगा? आपके device में Google Play Services का app info open हो जाएगा, आपने Google Play Services को disable किया था, आपको उसे enable करना है, तो यहाँ accessibility, Google Assistant, setting, यही आपको repeat करना है दोस्तों, तो जब तक आपको करना है, जब तक कि आपके device में Google Play Services का app info open न हो जाए ठीक है और यह देखे finally चार से पास बार हमने टाइप किया और यह देखे Google Play Services का app info यहाँ पे finally open हो गया आपने Google Play Services को disable किया था, last में यहाँ पे देखे enable का option है, आप simple enable पे click करेए ओके और यह देखे बस enable पे click करने के बाद directly यहाँ पे Google Services का option आ गया, यानि कि अब आपके device का FRP बाइपास हो गया मैं complete setup करके दिखा देता हूँ, more पे click करेंगे more करेंगे, accept करेंगे, ओके इस option को simple skip कर देंगे यहाँ से आपको okay करना है इस वीडियो में दोस्तों मैंने आपको बता दिया POCO C55 का FRP बाइपास करने का तरीका यानि कि इस device का Google अकाउंट लॉक रिमूब करने का सबसे easy और बिल्कुल latest तरीका finally दोस्तों यह देखे, setup complete का आपस ना गया इस आएरोपे मैंने क्लिक किया, कुछ सेकंड वेट करिए आपकी device पूरी तरह से अनलाक हो जाएगी और यह देखे, finally आपकी device पूरी तरह से अनलाक हो गई एक चीज़ और, accessibility menu shortcut यह आपने on करके रखा हुआ आपको इससे सबसे पहले off कर देना, ठीक है यहाँ आप setting में आने बाद जैसे आपने on किया था न सेम तरीका से आपको इससे off कर देना, ठीक है additional settings पे click करिए, accessibility पे click करिए, okay accessibility menu पे click करिए, यहाँ से आपने on किया था, आप इससे off कर दें बस, finally आपकी device Poco C55 पूरी तरह से अनलाक हो गई यह पूरा full process है Poco C55 का FRP, यानि कि Google account lock, Gmail ID lock remove करने का अगर दोस्तों आपको advice purchase करनी हो, तो एक बार फिर से repeat करता हूँ, इसका link मैंने description box में दे दिया है, वहाँ से check out कर सकते हैं यह वीडियो आपको कैसी लगी, मुझे comment करके जरूर बताइएगा अगर दोस्तों मेरी वीडियो आपके लिए helpful है, तो please आप मुझे जरूर support करें support करने के लिए simple आपको करना है, वीडियो को like करना है, share करना है, channel को subscribe करना है और continue वीडियो की notification पाने के लिए bell icon को जरूर प्रेस करिएगा तो दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धनिवाद, thank you, thank you so much